हेलो एवरीवन, वीडियो में हम बात करेंगे treasury bill या t bill क्या होता है, इसके कितने प्रकार होते हैं और इस पर कितना interest मिलता है कितने टाइम के अंदर। तो वीडियो काफ़ी छोटा है, आप अंत तक ज़रूर देखें। तो मान लीजिए कि भारत सरकार को रुपए चाहिए, तो भारत सरकार क्या करती है, आरबीआई के पास जाएगी। आरबीआई क्या करता है, treasury bill जारी करता है और जो आम जनता है वो उसको खरीद लेती है, बदले में आरबीआई उनको कुछ डिस्काउंट देता है। और ये प्रोसीजर है, ये एक साल से कम टाइम के लिए होता है। तो इस प्रोसीजर को हम treasury bill का जो प्रोसीजर है वो कह सकते हैं कि एक साल के अंदर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वो रुपए आरबीआई को वापस कर देती है और बदले में आरबीआई जो कस्टमर है जिन्होंने t bill खरीदे हैं उनको अच्छा खासा यहाँ पे रिटर्न दे देती है, जो कि काफ़ी सिक्योर होता है। उसके बाद हम देखें कि इसकी अवधि कितनी होती है, तो इसकी तीन प्रकार की अवधि होती है। एक तो 91 डेज के लिए आरबीआई जारी करता है, दूसरा 182 डेज के लिए और तीसरा 364 डेज के लिए आरबीआई यहाँ पे treasury bill जारी करता है। तो फ़ायदा किस प्रकार से होता है, जब टी बिल्स को जारी किया जाता है तो उसको डिस्काउंट पे जारी किया जाता है, जो आम जनता उसको डिस्काउंट पे t bill जारी किया जाता है। और जैसे ही वो मैच्योर होता है 91 डेज या 184 डेज के बाद, सॉरी 182 डेज के बाद, तो उसकी जो वास्तविक कीमत है वो मिलती है। अगर एग्जाम्पल के ज़रिए हम समझें तो मान लीजिए कि कोई जो t bill है उसकी कीमत है सौ रुपये, सौ रुपये है, लेकिन जब वो जारी किया जाएगा गवर्नमेंट ऑफ सॉरी आरबीआई के द्वारा, तो वो नाइन्टी सेवन रुपीज़ पे या नाइन्टी सिक्स पे या नाइन्टी फोर जितना भी है उस पर यहाँ पे जारी कर दिया जाता है। तो मान लीजिए कि नाइन्टी सेवन पे आपको वो दे दिया गया है, लेकिन उसकी जो रियल वैल्यू है वो सौ रुपये है। अब जैसे ही नाइन्टी वन डेज ख़त्म होते हैं या वन एट्टी फोर डेज ख़त्म होते हैं तो आपको सौ रुपये ही मिलेंगे। जो डिस्काउंट का फ़ायदा वो यहाँ पे आपको मिलेगा। जैसे आपको नाइन्टी सेवन में इश्यू कर दिया गया था तो तीन रुपये का फ़ायदा आप यहाँ पे आपको दिया जाता है। तो इस तरीके से ये काफ़ी सिक्योर है, आरबीआई के द्वारा ये पूरा जो प्रोसीजर है ये करवाया जाता है। तो इस तरीके से आप टी बिल्स में भी इन्वेस्ट कर सकते हो, जो कि काफ़ी सिक्योर है। और इन्वेस्ट करना कैसे है उस पर भी हम वीडियो बना, बनाएंगे, आप चैनल से जुड़े रहिए। Thank you, keep supporting.